नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कविता थपलियाल और आप देख रहे हैं कंस्यूमर इसके देश में पिछले कई सालों से बच्चों का पाउडर बेचने वाली कंपनी जॉंसन और जॉंसन प्राइविट को बहुल बड़ा जटका लगा है महराष्टा सरकार ने जॉंसन बेवी पाउडर के लाइसेंस को कैंसल कर दिया है और इसे में कंपनी अब मारकेट में अपने बेवी प्रोड़क्स भी बेच दिया है पिछले कुछ समय में कंपनी के ऊपर कई तरह के केस पूरी दुनिया में हुए हैं कंपनी पर आरोप लगा है कि इसके इस्तिमाल से कैंसर जैसी बड़ी बेमारी भी हो सकती है और कंपनी ने पिछले मही ने ये एलान कर दिया था कि वो साल 2023 से टैलकम पाउडर को बेचना बंद कर देगी आखिर क्या है पूरी कहानी देखिए हमारी इस रिपोर्ट में बेबी प्रोडक्स की बात होती है तो सबसे पहले दिमाग में जॉंसन और जॉंसन का नाम आता है सालों से ये कंपनी पूरी दुनिया में बेबी प्रोडक्स का कारोवार करती है कंपनी बेबी पाउडर, वायल, सोप, शैंपू जैसी कई बेबी पोड़क्स बेचती है लेकिन महराश सरकार के एक फैसले से इस कंपनी को तगड़ा जटका लगा है महराश सरकार ने जॉंसन बेबी पाउडर के लाइसेंस को कैंसिल कर दिया है जिसका सीधा मतलब है कि कंपनी अब मार्केट में अपने बेबी पाउडर पोड़क्स नहीं बेच पाएंगे महराश फूड एंड ड्रग अन्मिस्टेशन ने मुंबई, मुलोंड, पूने और नासिक से जॉंसन बेबी पाउडर के कई सैंपल मंगबाये थे मुंबई और मुलोंड के सैंपल्स टेस्ट में फेल हो गए जिसके बाद एबडिये ने जॉंसन बेबी पाउडर की मैनुफैक्चरिंग और सेल दोनों पर ही रोग लगा दी है और कंपनी को कारण वताओ नोटी जारी कर दिया है एबडिये की जांच में पाया गया कि इस पाउडर का पी एच वैल्यू स्टैंडर्ड के मुताविक नहीं है साथी इसमें कई ऐसी चीजे मिली है जिससे छोटे बच्चों के स्किन को नुकसान पहुंच सकता है इबडिये ने Drug and Administration Act 1940 के तहत आक्शन लेते हुए कंपनी को पॉड़क्ट वापस लेने का आदेश दिया है और कंपनी के लाइसेंस को भी कैंसिल कर दिया है आपको बता दे कि ये पहली बार नहीं है जब कंपनी के पॉड़क्ट सब स्टैंडर्ड मिले है हाल की दिनों में कंपनी के ऊपर एउरोप और अमेरिका में कई तरह के केसे सुए कंपनी को वहां करोडों रुपए का जुर्माना भरना पड़ा है कंपनी पर आरोप लगा है कि इसके इस्तेमाल से कैंसर जैसी घातक विमारी भी हो सकती है खुद कंपनी ने 2023 से टेलकम पाउडर नव बिचने का ऐलान भी किया है इटीनाव सुदेश चल यह दो पूरी दुनिया से कई ऐसे मामले सामने आये हैं जिसमें कंपनी कंपनी पर मुकत्मा कर दिया था सभी मुद्व पर आज हम दिस्तार से हमारे एक्सपर्स के साथ बात करेंगे हमारे साथ डॉक्टर कश्रपनाथ प्रसीजन कंजीमर प्रेटेक्शन जूर गए हैं डॉक्टर मातरी अक्रवार टर्मिटॉलजिस्ट और फांडर आट यवाना एस्टेस्टिक स्किन केर साथी डॉक्टर सजन पुरोहित डिरेक्टर मेडिकल उन्कलोजी मैक्स सूपर स्पेश्यालिटी हॉस्पिटल श्राली मारबाग हमारे साथ जुर गए हैं का स्वागत है हमारी स्पेहत खास पेशकश में तो यहां पर बात हो रही है टैलकूम पाउडर से कैंसर होनी की और जिस तरह से जो सामने रिपोर्ट भी आ रही है ताजा जो जानकारी आए है उसके तहत महाराश्च्रा में लाइसेंस कैंसल कर दिया गया है यहां पर हम किस तरह की प्रॉब्लम देख रहे हैं खासतोर से जॉंसन और जॉंसन की बेबी प्रॉड़क्ट में इस टैलकूम पाउडर में जो की पूरी दुनिया में हरका मचा चुका है कैंसर होने तक की बात यहां पर सामने आई है अजर्ड़ में जब में स्किन स्पेशलिस की बात करती हूँ हमारे लिए अगें बेबी पाउडर नैसेसरी नहीं इसकिन के लिए सिर्फ हम सज़ेस करते हैं कि गर्दन है या फोल्ड एरिया है वहां पर लगाईए जब हम पाउडर पूरे फेस पर लगाते हैं तो स्किन की बढ़ती है और वो इनहेल होता है मतलब बच्चा सास के साथ अंदर खीषता है और अंदर जाके लंग्स और बाकी ओर्दन में तकलीफ हो सती है तो इसलिए ये ज़वरी और अगें जब हम जॉंसन का पाउडर देखते हैं उसके जो कंटेंट है जो कंस्ट्रक्शन वगरा में इस्तमाल किया जाता है तो वहां पर हमारा इधिंग कंसान उठता है कि अंदर जाके क्या इफेक्स दे रहा है अपने इंटर्नल और इसमें डॉक्टर सर्जन मुझे ये बताए कि थोड़ा सा अगर मैं इसमें बारिकी में जाना चाहूँ कैंसर होने की रीजन्स में टैलकम पाउडर कैसे शामिल हो जाता है ऐस सब्सक्राइब देखा जाए टैलक जो है वो टैलक की जो माइन्स होती है वो काफी हद तक उनके आसपास जो दूसरा सिलिकॉन प्रोड़क्टर उसका नाम है ऐस्बेस्टोस तो उसके मिलावट होने के चांसे बहुत ज़ादा होते हैं टैलक को हम कासेनोजनिक नहीं मानते हैं लेकिन इसके अंदर अगर एस्बेस्टोस की इम्पूरिटी आ जाएं तो इसका मतलब इन लोगों के अंदर जो देखा गया कि दुनिया भर में असबेस्टोस से लंग कैंसर और एक रेर टाइप का कैंसर होता है तो जो जहां से टैल्क निकलता है उन माइन्स के अंदर यह इंपुरिटी होने से और लंबे टाइम में अगर हम यह यूज करते रहें टैल्कम पाउंडर तो ऐसा होसता है कि और पंदा से बीस साल में नॉमल पॉपलिशन की कंपेजिन में रिस्क ऑफ कैंसर बढ़ जाता है लेकिन यहां बे पूरी दुनिया में जो मामले सामने आ रहे हैं और बहुत जरूरी है इसका कंज्यूम प्रेटेक्शन का अंगल समझना क्यूंकि इतनी तमाम शिकायते गलत है अब तक इसका संग्यान भारत ने क्यूं नहीं लिया गया है इस पर थोड़ी सी बात करनी होगी जब डॉक्टर कश्य अपनाथ हमारे साथ जुर जाएं लेकिन डॉक्टर माधूरी देखिए अभी तक तो यह मामला केवल टैलकुम पाडर में निकला है लेकिन जॉ लेकि कोई टेस्टिंग होने की कवायत क्या शुरू की जा सकती है या की जानी चाहिए आपके मुताबिक तो आपने बहुत बढ़िया कॉच्छन पूचा विकास क्या होता है कि युएस में वहां पे बहुत स्ट्रिक्ली जाच होती है यूके में जाच होती है और अलड़ी काफी महीनों पहले ये प्रोड़क्ट बहां पे बैं किये गए मताब इस्तमाल के लिए अवेलेबल नही है और को रिप्लेज गया कॉन स्टाच पाउडर के साथ विच इस सेफ और सेफ और ऑप्षिन एंडिया में अनफॉचनेटली अथॉर्टी नहीं किया इंड़नों पर वाट रिजन तो जा कि जो बोलते है नहीं स्टेप लेना चाहिए कि अब ये मिलावट के चांसे है तो हम बैन करें बिल्कुल अलाव नहीं करें तो जॉचन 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 अभी भी प्रोड़क्स इंडिया में जब तब बोल रहे हैं कि ये खतम नहीं होगा स्टॉक और हमारे नया स्टॉक नहीं इस्तेमाल करेंगे तो ये एक बात है दूसरे जब हम दूसरे बेबी को बेले फिट होगा इस चीजों से यहां पर जाज के दायरे में अब तक डॉक्टर सजन क्यों नहीं ये प्रोड़क्स आए हैं मुझे ये बताएं आप एंपर कैंसर स्पेशलिस्ट हैं भारत में कितने केसे आए होंगे कैंसर जिनको हुआ हैं प्रोड़क्स को इस्तमाल क करके डॉक्टर सजन आपको मेरी आवाज आरी डॉक्टर पुरोहित चलिए डॉक्टर माधूरी चलिए हां तो मेरा सवाल जो डॉक्टर सजन के लिए था मैं आप ही के सामने रखना चाहूंगी खैर आप तो एक डर्मटोलोजिस्ट है मुझे ये कैंसर स्पेशलिस्ट सव सवाल पूछने थे लेकिंशाइद उनकी लाइन कट गई है वेरहाल हमारे साथ डॉक्टर कश्रपनाथ जुड़ गए है क्या डॉक्टर कश्रपनाथ आपको मेरी आवाज आ रही है आ रही है तो सर मुद्दा यहां पर यह है कि अब तक भारत ने इसका संग्यान क्यों नहीं लिया गया है और क्यों इमिजेटली ओफ दे शेल्फ जॉंसन और जॉंसन के प्रॉड़क्स ले लिये गए एक्चुली बारत में महराष्ट्र में ही 2013 में इसको बंद कर दिया था लेकिन फिर से अभी वापस उन्होंने अभी यह जो उनका जो लाइसन्स प्रॉड़क्स लाइसन्स है वह वापस फिर से ले लिया है उसके पीछे बंद नहीं होने के पीछे कई कारण है क्योंकि एक्चुली इंदिया में जो बेबी प्रॉड़क्स का मार्केट है वो 15 बिलियन डॉलर मार्केट है तोटली और यह जो बेबी पावडर है उसका 60 to 70 परसेंट जो मार्केट है वो जे एंड जे का है तो इसकी वज़े से उनके इतने साइड इफेक्स और लाइफ ठीटनिंग डिजीज होने के पावजूद इसको बार-बार वो अपने अलग-अलग लीगल रास्ते से इसको प्रोलोंग करते हैं हमने देखा कि जब एक बार ये लेबर्टरी में उसका सेंपल फेल हो गया तो उसके बाद तूरंट अथोरिटी को वो सेंपल वापस लेने चाहिए थी लेकिन वापस लिए नहीं और उसको उन्होंने टेक्टिक अपना के सेंट्रल लेबर्टरी का पलकटा को बेजा इन बिट्विन इनको वो सेलिंग का टाइम मिल गया कि जिसकी वज़ा से वह अपनी जो प्रोड़क्ट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर सके अभी अमरिका में भी इसके लिए हजारों केसिस वो दाखिल हुए है इसके खिलाब लाखों डॉलर उनको देने पड़े है लेकिन अमरिका में भी यह इसी प्रकार की टेक्निक वो लीगल जो रास्ते है वो अलग-अलग अपनाते है अभी अमरिका में उन्होंने क्या किया है कि यह ही ये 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 कंपनी ने अपना एक दूसरा पार्ट खोल दिया कंपनी का और जो भी जितने भी हजारों उसमें डाइवर्ट करके फिर उसी कंपनी ने बेंकरफ्टी वहां पर फाइल कर दी तो अभी वो जो भी लॉशुट्स है वो लॉशुट्स के उपर अभी कोई एक्शन नहीं होता है जो भी जज्ज्मेंट्स आये हैं उसमें वहां पर वो कंपनी की जो एसेट्स है उसको यहां पर यह की बात नहीं चाहच्ट दे रही है। बीतों होना की अपनी तरफ से अभी इतनी बडान होगी वाट है या बिलकुल भी नहीं होगे नोगु क्या पर हमें ध्यान में रखने क्या क्योंकि बच्छें बच्चों को तो sunt laugh किया ही जाता है, बहुत एडॉल्स भी करते हैं, महिलाएं खास्तोर से इस्तिमाल करती हैं, डॉक्टर पूरोहेत, जो इन प्रड़क्स के जो केसिस हाएं हैं, वो अच्छी बच्चों में यूज होने की वैसे यंग एडल्स जो लेडीज वगरा हैं, उनमें ओविलिन कैंसर के रिस्प बढ़े और कुछ लोगों में सकिन के कैंसर के रिस्प बढ़ गया है, तो होता है यूज बच्चों में है, लेकिन इसका जो दुश प्रभाव है, पंदा से बीस साल बाद एडल्ट हुड में अर्ली एडल्ट कैंसर के रुप में आ रहा है, तो ये जब इतने साहे लोगों को एक डाउट हुआ, लोगों नहीं इस चीज को अनुभव किया, कि जो लोग बहुत ज़ादा युस्तमाल करते थे बच्पन में ऐसे पाउडर्स वगरा, तो ऐसा उन्होंने पाया कि शायद ये कारण हो सकता है, उसके बाद जब पब्लिक जागरूख हुई तो उन्होंने ये इस पाया कि ये पॉसिबल हो सकता है, ये एसबिस्टोस के मिलावट की विए से ये टैलकूम पाउडर्स जो है, वो कार्स नोजन बन गया है अब रही बात की इंडिया में जागरूखता क्यों नहीं है, तो जागरूखता वाके में इंडिया में काफी कम है, ना केवल टैलकूम को लेकर, बट वैसे भी अगर आप देखेंगे, लोगों को कैंसर को लेकर ही जागरूखता काफी कम है, तो मैं आपके माधियम से बोलन चाहूंगा कि टेलकम पाउंडर एक कास्वनेजन है इसके अलावा तंबाकू के इतने सारे उत्पाद इंदिया के अंदर है वो भी लोगों को पता चले कि यह सब कास्वनेजन है एर पॉलिशन वाटर पॉलिशन साही चीज़े बहुत ही इंपॉर्टन है अगर हम देखा जा पुरोहित यहां पर क्या यही बात तमाम टैलकम पाउडर में भी होगी क्योंकि यह सब जायच के दाएरे में आने चाहिए यहां पर जॉंसन जॉंसन की बात अगर निकली है तो बाकी जितने भी प्रॉडक्ट्स हैं या इविन जो वेलनेस प्रॉडक्स की जो रेंज होती है क्या उन पर आपको नहीं लगता कि नकेल कसी जानी चाहिए मैं आपसे बिल्कुल एगरी करता हूं और मुझे लगता है कि यह हमारे लिए एक वार्निंग साइन है और कोई भी प्रॉडक्ट को ऐसे बना के बेज दिया जा कि बिल्कुल सेफ है यह बायलोजिकली टेस्ट के अंदर आपस आच चुकी है तो कहीं ना कहीं हम लोग और पॉपलिशन भी जिम्मधार हैं बहुत साइब प्रॉडक्ट का हम ढंक से उसको ना समझ पाते हैं ना उसको उसको यूज से वहां निकाल पाते हैं डॉक्टर माजूरी कुछ कहना चाहती है एक और पॉइंट करना चाहूंगी जैसे डॉक्टर ने बोला आपने रहेज किया बहुत वैलेड है क्योंकि हम काफी स्कीन प्रॉडक्स में भी देखते हैं यह फैने स्कीन बेची जाती है इसमें स्कीरोइड है केमिकल्स है जो आ माजल लगा रहे हैं और पता नहीं क्या लगा रहे हैं तो यह अवेरनेस कम है जाचे भी इतनी स्रिक्ली नहीं होती है इसे बाकी डॉक्टर ने मैंशन किया और उन नॉलेज नहीं और नॉलेज की बावजूर लोग चाहते हैं उसे यूज करें कि इंप उनको एफेक्ट द इसलिए लोग जादा इसको इस्तिमाल करते हैं लेकिन यहां पर भी नकिल कस रही हैं लेकिन डॉक्टर कश्य अप यहां पर अब मामला यह है कि जो है वो कानून की रहा अपना ली है और वो भी कोर्ट चले गए हैं इस बात को खारिच करने के लिए कोर्ट में तो गए है लेकिन वहां से भी जब दूसरी सेंट्रल लेबोर्टरी का रिपोर्ट आया है इसलिए अब उनको यह उसके उपर क्यान करना हावस्यक बन जाएगा और ये मेरे ख्याल से जैसे अमरिका और कैनेडा में दूसरा जो पावडर लॉंच किया है इसी तरह का पावडर लॉंच इंडिया में भी करना पड़ेगा और उन्होंने डिकलेर भी कर दिया है कि दो जाटेश तक हम इसको यहां पर लॉंच कर देंगे टॉक्टर माधुरी लेकिन अभी जो लाइसेंस कैंसल किया गया है उसके तहट जो जाच में पाया गया है वो यह है कि छोटे बच्चों की स्किन को नुकसान पहुँच सकता है तो ऐसी कौनसी बात है कुछ pH level को लेकर कोई मापदंडो पर जो है यह पाउडर फिट नहीं बैठ पारा है जिसको लेकर जाच कैंसल होने की बात की गई है क्या यह वही बात है जिस पर हम बात कर रहे हैं कि आगे चलकर कैंसल होने की चांसेश होते हैं एक तो वह बात है, दूसरा जब हम प्रड़क्ट देखते हैं, तो उसका फॉर्मिलेशन देखते हैं, एक तो जैसे आपने बुला पी-एच है, फिर वो जो पाउडर के जो दाने होते हैं, जब हम लगाते हैं, वो कितना स्किन को रब करके उसमें राशिस दे रहे हैं, एलर् चीजों का रहता है, और अगर स्किन ड्राइ है और जब हम उसे लगाएं, तो डेफिनिली स्किन एलर्जी, राशिस, कई वर वो बड़े-बड़े जखम भी हो सकते हैं, तो ये सब चीजे उसमें आ जाती है. रॉक्टर पुरोहित मुझे ये बताएं कि अब अगर कोई टालकम प्रॉड़क्ट और खास्तोर से क्योंकि अब बच्चों की बात हो रही है, उनके प्रॉड़क्ट की बात हो रही है, तो किन-किन बातों को हमें ध्यान में रखना चाहिए, पहले सवाल आप दीजे का लेते हैं, तो in terms of क्या-क्या उसमें गया है, ingredients अगर मैं कह सकूँ, क्या-क्या चीजें गई हुई है, वो चेक करने की कितनी जरूरत है और कहां से सही तरही किसे आप चेक करें, क्योंकि यहां पर clearly हम देख रहे हैं कि एक-एक laps है, administration laps है, policy laps है, तो आपने बहुत अच्छी हैं, इसलिए जाता लोग branded powders को इस्तमाल करते हैं, मतलब आप अगर मेटोस में देखें कि तो branded powders की तरफ ही बच्चों को लेकर बहुत alert है लोग, लेकिन अगर इतने बड़े ब्रैंड में भी ऐसी problem आ सकती है, तो कहीने कहीं यह दिखाता है कि हमारे जो labs हैं, यह हमारा ज जानकारी दी गई होगी, संस्ताओं को उसके बाद ही अपरूव होगा, तो कहीना कहीं, लोग भी एक आशा में और एक विश्वास में इन चियों को खहिते हैं, इसमें कहीना कहीं मैं मानूँगा कि जो हमारी authorities हैं, उनका भी important role है, कि ऐसे products को और सतकता से जाचे हैं, उसके एक wellness product आरा है, wellness brand आरा है, यह कहा कि यह natural है, यह greens है, बड़ जब हम बात करते हैं, क्या वो FDA approved है, उसके पीछे के लेबल रहता है, क्या हम उसे अच्छी तरह से पढ़ते हैं, कि इसमें क्या ingredients है, इसमें approvals क्या है, इसकी validity क्या है, तो as a consumer हमें वो awareness होनी चाहिए और यह सब जाचे करनी चाहिए, अगें कुछ बॉड़ी और क्रेट होनी चाहिए, जो इनको प्रॉपर्ली लाइसेंसिंग करें, तो FDA नहीं, अगर हम बाहर की देशों में देखें, तो उनके पास अलग-अलग cruelty free, और safety कितना ही, यह सब देखते है, जब हम डर्मेटलोजी अपरूड बात करते हैं, तो what it means is, उनके brand की कोई doctor ने उसको देखके approval दे लिया, यह नहीं बोलते कि दुनिये, उस देश के सारे डर्मेटलोजी ने उसको चेक करके approval दिया है, तो यह कुछ जानकारी और अवेर ने साजकल consumers में होनी ज़री जब वो एक product लेने जाते हैं, तो ऐसे में बावजूद भी जो जास में पाया गया है, वो यह है कि जो मापदन पूरे होने चाहिए, उस पर यह खरा नहीं उतर रहा है, तो जो replacement है, क्या वो सही replacement है, यह आपको लगता है कि यह product बैन करने में ही समझदारी है, डॉक्टर पुरोहित, नहीं है, डॉक्टर माधूरी आपको मेरी आवाज आ रही है, क्या आप यह सवाल का ज़रा देंगी, हाँ, आप question प्लीज रिपीट करेंगे, सवाल यह था, कि अब Johnson & Johnson ने यह कहा है, कि उन्होंने अब स्टार्च का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया है, अब एक तो रिप्लेस्मेंट क्या यह सही है, और अगर रिप्लेस्मेंट सही नहीं है, तो क्या रिप्लेस्मेंट होनी चाहिए, यह आपको लगता है कि जो लाइसेंस रद हो गया है, यही बड़िया विकल्प है हमारे लिए? I think, जो कॉन स्टाज का अल्टरनेटिव है, उनके हिसाब से इस बेड़र अल्टरनेटिव देन अस्बेस्टोस, यह नहीं है कि यह डेफिनली स्किन फ्रेंदी है, यह डेफिनली स्किन को नुकसानी होगा, हो सकता है कुछ सालोबाद हमें पता चले इसका भी कुछ दूर प असके लिए सजेस करते हैं फोर्स, पूरे चेहरे पे हातों पे बोड़ी पर लगाना जवरी में बल्कि उससे और रैशे आएंगे और तक्रीफ होगी, तो इस इस वाट आप तो से राइट नाँ कि फिलहाल यह एक अल्टरनेटिव है, अगर हो सै कि तो अवाइड करिया है सेम सवाल का जवाब आप से क्या होगा, डॉक्टर सज्जन? तो मैं नाम से अग्री करूँगा कि बच्चों को लेकर हमारे को हम कभी बहुत ज़्यादा सत्रक रते हैं और हम बहुत सारे प्रोड़ेट्स, पेशली जैसे बच्चा, हम बहुता सोसते हैं कि इसको लगाएंगे तो गोरा हो जाएगा बच्चा, या यह इसकी स्किन के लि या फिर आप अपने घर के अंदर उसको बच्चे को सिर्फ ड्राई कर लें, आप कॉटन से उसको बच्चे को मौश्यर अवॉइड कर लें तो वो भी काफी है, तो जहां तर मुझे आइडिया इतना ज़्यादा इन चीजों की ज़रूद भी नहीं है, और टैल्क as such safe product है, ऐसा नहीं बोलूँगा मैं कि टैल्क का कोई, तो बहुत सार डेटा लॉंग तरम है, प्रॉल्म आ रही है, इंपुरिटीज को लेकर, तो कहीं न कहीं कमपनी पे जब जॉनसन और जॉनसन जैसी कमपनी इस बात का असवाशन नहीं दे पाई कि वो उसमें asbestos की करें, और अगर आप वो करना भी है, तो फिर आप अपने डर्मेटोजिस से मिलकर, या स्किन की डॉक्टर से मिलकर, या बच्चों की डॉक्टर से मिलकर उस प्रॉडट को इस्तिमाल करें। तो ऐसे में कश्यब जी क्या 2023 का इंतजार करना चाहिए जब कमपने का आए कि अपने प्रॉड़क्स को शेल्फ में से उतार देगी या उसके पहले ही रद कर देना चाहिए सब जगा से। उसको पहले से ही रद करने चाहिए और अपना जो पुराने जमाने का जो रिटी रिवाज है कि उसको अभ्यंग करते हैं बच्चों को तो वो ही अपनाना सब्से अच्छा रहता है। हुआ कि नहीं है कि हैं परंड क्या सब्सक्राइब तो पॉर्जा इक जमीन में पास-पास पास चाहिए तो इस बेस्टा.'s को अब ही स्वाभाविक रहता है तो उसको अभी से ही उसको आप बं करने ना चाहिए., बं करने ना चाहिए। चाली तो एक बार फिर से जाच के दायरे में जॉंसन और जॉंसन का बेबी टालकम पाउडर आ गया है हाला कि कंपनी ने अपनी और से बयान भी जारी किया है देखना होगा ये लड़ाई किस और जो है वो रुख लेती है लेकिन उससे पहले बहुत जरूरी है माता पिता को सतर्क हो जाना जिस भी तरह के प्रॉड़क्स बच्चों पर लगाते हैं वो किस क्वालिटी के हैं उसमें क्या-क्या कीजों का इस्तमाल हो रहा है थोड़ा पड़ लिक कर रिसर्च करके ही प्रॉड़क्स का इस्तमाल करें भलबर धन्यवाद आप सभी का इस खास पेशकर में शामिल होने के लिए मुझे भी इजाज़त दे नमस्का